Hello guys, मैं हूं amit yadav और आज हम बात करेंगे tata punch के बारे में। दोस्तों, मार्केट में tata punch के बहुत सारे मोस्टली सारे इन्फॉर्मेशन लीक हो चुकी है। टाटा मोटर्स ने इसका लॉन्च रखा है 4 अक्टूबर को, लेकिन हमारे पास उससे पहले ही सारी इन्फॉर्मेशन है, लीक्स है और उसके वीडियोस भी हैं, जिसमें हम आपको दिखाएंगे उसके इंटीरियर कैसा है, एक्सटीरियर दिखाएंगे और उसके कुछ चीज़ें जैसे उसके इंजन, उसके कितने वेरिएंट्स हैं और उसके डायमेंशंस और बाकी कलर्स। और भी एक सबसे मेन चीज़, टाटा ने इस गाड़ी में एक ऐसा मोड लॉन्च किया है या आपको दिया है जो कि आपको देखकर बहुत ही अच्छा लगेगा। जो लोग इस गाड़ी को लेने वाले हैं उनके तो मज़े हो जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम शुरू करते हैं इंजन ऑप्शन से। तो इसमें आपको 1.2 लीटर 3 सिलेंडर रेवेट्रॉन पेट्रोल इंजन मिलता है, जो कि इसके ओल्ड एल्डर सिबलिंग में भी है, टियागो में। ये इंजन आपको 85 bhp की पावर प्रोड्यूस करता है और 113 Nm ऑफ टॉर्क देता है। इसमें 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन मिल जाता है, जो कि मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों में ही अवेलेबल है। तो चलो बात करते हैं इसके इंटीरियर की। तो ये देखिए, इसका वाइट और ब्लैक में इंटीरियर बहुत ही शानदार दिख रहा है और यहाँ पे आप स्टीयरिंग भी देख सकते हैं, बहुत अच्छा दिया गया है इसमें। अब इसके आप डोर्स पर देखें तो आपको पूरा हार्ड टच मिलता है। यहाँ पे आपको स्टार्ट स्टॉप बटन मिल जाता है और ये जो इसका एनालॉग क्लस्टर है ये साइड से डिजिटल मिलेगा और साइड से नॉर्मल वाला मिलेगा। ये आपके इसके ओ आर वी एम्स के कंट्रोल्स और विंडोज़ के कंट्रोल मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको इको मोड और लाइट एडजस्टेबल लाइट को एडजस्ट करने का बटन मिल जाता है, जिससे आप अपनी लाइट को एडजस्ट कर सकते हैं और हाई और लो बीम का भी ऑप्शन इसमें मिल जाता है। अब देखते हैं इसके अंदर से। तो अंदर आप देखें तो इसका खूबसूरत सा इसका लेदर रैप्ड आपको स्टीयरिंग मिल जाता है, जो काफ़ी अच्छा दिखता है और जो टॉप मॉडल में अवेलेबल है। साथ ही में इसको आपको हरमन ऑडियो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है। आपको जो एसी वेंट्स हैं वो बहुत अच्छे तरीके से डिज़ाइन किए गए हैं, जिस पे आपको सिल्वर हाईलाइट जो राउंड में जो ये कलर दे रखा है ये सिल्वर है। और यहाँ पे आपको एसी के कंट्रोल्स और बाकी कंट्रोल्स मिल जाते हैं। कुल मिलाकर बात करें तो इसके बहुत अच्छा इंटीरियर दिया है टाटा ने। इसके प्राइस प्राइस को देखते हुए इसने टाटा ने बहुत अच्छी चीज़ें दे, देने की कोशिश की है इस गाड़ी में। आपको मान लीजिए कि पूरी ही चीज़ें उन्होंने देने की कोशिश की है, जहाँ इसकी प्राइस 5 लाख से स्टार्ट होती है, 4.99 लाख से इसकी प्राइस स्टार्ट होती है। और अब बात करें इसके साउंड क्वालिटी की, तो इसमें आपको स्पीकर्स की बहुत अच्छी साउंड क्वालिटी मिलती है। 7 इंच की टच स्क्रीन मिल जाती है आपको। बाकी आपको एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले और बाकी सारे फीचर्स आपको इसमें मिल जाते हैं। बिल्कुल नेक्सॉन जैसा ही है इसका इंटीरियर देखा जाए तो।
यहाँ पे आपको छोटा सा ग्लव बॉक्स मिलता है। ये वैसे छोटा नहीं है, ये बड़ा है। टाटा अपनी सारी गाड़ियों में देखेंगे तो अच्छे से स्पेस को देखकर मोस्टली सेम तरह का ही ग्लव बॉक्स देता है, जो काफ़ी अच्छा लगता है देखने में भी और आपको स्टोरेज करने में भी काफ़ी दिक्कत नहीं आती है। अब बात करें इसके रियर सीट्स की, तो यहाँ पे अगर अपन देखेंगे तो यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छा स्पेस मिल जाता है और काफ़ी कंफर्टेबल सीट्स मिल जाती है, जहाँ पे आप तीन लोग आराम से बैठ सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। इस गाड़ी में अगर हम बात करें तो इसमें आपको 187 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है और बूट स्पेस आपको तीन सौ छियासठ लीटर्स का इसमें आपको बूट स्पेस मिल जाता है। अब इसकी बूट स्पेस की अच्छे से बात करें तो इसमें आपको एक नीचे देखिए ये स्टेपनी का जो स्पेयर व्हील मिल जाता है आपको, और स्पेस भी काफ़ी अच्छा है। इसके साइज़ को देखते हुए आपको बहुत अच्छी रोड प्रेजेंस देगी। इसके अलॉय व्हील्स भी बहुत खूबसूरत दिए गए हैं, टाटा ने इसमें बहुत अच्छे अलॉय व्हील्स दिए हैं। ठीक है दोस्तों, अब चलिए अब बात करते हैं इसके डायमेंशंस की। तो इसकी लेंथ मिलती है आपको 3840 mm की, विड्थ मिलती है 1800 mm की और इसकी हाइट मिलती है आपको 1635 mm की, जो कि काफ़ी है। उसकी जो रोड प्रेजेंस होगी वो बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही अच्छी होगी। अब हम बात करते हैं इसके उस खास मोड की जो टाटा ने इसमें इंट्रोड्यूस किया है। इसमें टाटा ने एक traction pro mode launch introduce किया है, जो मैन्युफैक्चरर्स के अकॉर्डिंग सेंस कर लेता है कि व्हीकल कोई कीचड़ में या फिर आइस में नहीं फंसा हुआ हो। अगर ऐसा होता है या व्हीकल उसमें फंसा हुआ होता है तो ऑटोमेटिक आप उस बटन को दबाइए और आपको गाड़ी खुद बहुत हेल्प करेगी उस सिचुएशन से बाहर निकलने के लिए। ठीक है, तो ये फीचर बहुत ही कमाल का होने वाला है जो इस गाड़ी को इसके सेगमेंट में मतलब सबसे ऊपर लेके जाएगा। अब बात करते हैं इसके एक्सटीरियर की, आपको कि आपको इसमें एक्सटीरियर में क्या-क्या मिलेगा। तो हम बात करते हैं इसमें आपको स्प्लिट हेडलैम्प सेटअप मिलता है, जहां पर ऊपर आपको एलईडी डीआरएल मिलता है और नीचे की तरफ आपको हाउस प्रोजेक्टर हेडलाइट मिलती है। ठीक है, और इसमें 16 इंच के ड्यूअल टोन अलॉय व्हील्स मिल जाते हैं, फॉग लाइट्स मिल जाती हैं और ओ आर वी एम्स पर कॉन्ट्रास्ट कलर मिल जाते हैं। सबसे मेन चीज़, इसके जो डोर्स हैं वो आपको 90 डिग्री तक खुले हुए मिलेंगे। आई मीन आप उसको 90 डिग्री तक पूरा डोर खोल सकते हैं, जिसमें आप अंदर बाहर आराम से आ जा सकते हैं। जो उसका टाटा हमेशा देता है ट्राई कलर में एलईडी टेल लाइट्स दी है उन्होंने, है ना, जिसमें आपको signature IRA technology, cruise control, steering mounted controls, a flat bottom steering wheel और एक रेन सेंसिंग वाइपर्स मिलते हैं जो रेन को देखते हुए अपने स्पीड एडजस्ट कर लेंगे, जिसमें आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। तो चलिए अब हम नेक्स्ट बात करते हैं इसके वेरिएंट्स के बारे में। तो इसमें टाटा ने आपको चार वेरिएंट्स इंट्रोड्यूस किए हैं, जहां पे पहला होगा प्योर।
दूसरा एडवेंचर, तीसरा अकम्प्लिश्ड और फोर्थ होगा क्रिएटिव। इसमें एक चीज़ है कि आपको जो प्योर और अकम्प्लिश्ड है वो आपको मैनुअल में मिलेगा और जो एडवेंचर और क्रिएटिव है वो आपको मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों के ऑप्शंस आपको उसमें मिल जाएंगे। अब बात करते हैं इसके कलर ऑप्शंस की कि ये गाड़ी कौन से कौन से कलर्स में आने वाली है। तो टाटा ने इसमें आपको दो तरह से ऑप्शंस दिए हैं, जैसे इसमें आपको मोनोटोन मिल जाता है और एक ड्यूअल टोन मिल जाता है। मोनोटोन में आपको मिलेंगे वाइट, ग्रे और स्टोन हेज। वहीं आपको ड्यूअल टोन में मिलेंगे white with black, grey with black, orange with black, blue with white, white sorry white, Stonehenge with black and urban bronze with black. तो मोस्टली देखा जाए तो सारे कलर्स के साथ ब्लैक का कॉम्बिनेशन है यहाँ पे, तो जो आपको ड्यूअल टोन में मिलने वाला है। और ये भी खबर आ रही है कि जब भी 4th अक्टूबर को टाटा इस गाड़ी को लॉन्च करता है तो आपको और कलर ऑप्शंस देखने को मिल सकते हैं। और जैसे कि टाटा की गाड़ियों में आपको सेफ्टी फर्स्ट प्रायोरिटी पे मिलती है, वैसे ही इसमें आपको बहुत से सेफ्टी फीचर्स भी मिल जाते हैं, जैसे ड्यूअल फ्रंट एयरबैग्स मिल जाते हैं इसमें, A B S with E B D, ISOFIX और भी बाकी आपको सेफ्टी फीचर्स मिल जाते हैं इसमें। तो आपको गाड़ी लेनी है कि नहीं लेनी है ये आप कमेंट करके ज़रूर से बताएं। और ये गाड़ी मेरे हिसाब से एक वर्थ मनी होने वाली है। बाकी देखो टाटा लॉन्च करता है तो हम आपके लिए रिव्यू की वीडियो ज़रूर लेके आएंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें, हमको बहुत अच्छा लगेगा कि आप चैनल सब्सक्राइब करते हैं तो मोटिवेशन मिलता है। और वीडियो को ज़रूर से लाइक करें। Thank you.